नमस्कार किसान भाईयों आपका एक बार फिर से स्वागत है आज के अमारे इस वीडियो में दोस्तों महिंदरा 575 प्लस टेक्टर है और उमिया कंपनी के एमभी प्लाव पे चल रहा है टेक्टर एमटेक हाड़ॉलिक के साथ है और देख लोक बाइस देख लो टेक्टर जबरदस्त है और टेक्टर ज्यादा पुराना नहीं है अच्छली तीन-चार महिने पुराना ही है 2022 का है यह मॉडल और पर्फॉर्मेंस देख लो आपके सामने है टेक्टर की गेर एच बन है हाई के पहले गेर में और 17 की रेस पे 16 17 की रेस पे चला रहा टेक्टर रिप्यम ड्रॉप कर रहा एक दो पॉइंट नीचे हो रहा है मतलग 17 की रेस पे अगर चला रहा है तो यह साड़े पंदरा और και hop से पंदरह सु रवीम तक रहा वही सॉ से लेके 200 रॉप कर रहा नए टेक्टर के लिए इतने रॉप कोई खास बात नहीं होती टेक्टर अभी रवा नहीं है टेक्टर को रवा जि कर रहैं एम भी फलॉप्र कर रहा है अभी कल्टिवेटर पर तो खे़र मौकाम मेला नहीं था क्जूंकि माटर की खेती थी तो उसमें काफी जाता टाइम ले गई प्राइस हितना मिला नहीं तो बीज मेंधार करने पड़े हरा मटर भी का नहीं भाकी की टेक्टर की डीजल कंजम्शन तो महिंद्रा का डीजल कंजम्शन पांस पिछत्तर का तो बताने की जरूरती नहीं है बैसे तो सब कोई पता है बढ़ फिर भी जो किसान भाई नहीं जाता थे तो उनको बता दो कि अगर आप पर टेक्टर रवा है लगबख आट सो नौसव गंटे तीन्चा सर्विस हो चुकी तो आपका एमी प्लाव पे एल्टी ग्रेया या एच्वन गेर में चलना है तो आपको साड़े छ ज्यादा है अब रामा करना है तो मजबूरी तो वैसे ही है खींच के इसको चलाना ही पड़ेगा टेक्टर की इस कैडिगरी में और भी टेक्टर है मतलए अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं जैसे मैसी 242 HP का टेक्टर है बट उसके साथ आप 380 kg या 420 kg का एमी प्लाव चल चला सकते हैं सेंसिंग जबरदस्त है वह भी टेक्टर अच्छी परफॉर्मेंस देता है परस्नल यूज के लिए और एक आता है आपको सवराज 744 FE और सवराज 744 XT वह टेक्टर भी अच्छे जलते हैं अच्छी परफॉर्मेंस होंगी कोई मतलब कमी नहीं है डीजल 545D आता है उसकी अच्छी परफॉर्मेंस है यह रेजण जो है काफी यह में पहले ही बता चुका हूँ कि बुंदिलगंड का रिजिन है, हाड मिट्टी पाई जाती है हमारे अधर ट्रेक्टर दबाए मानते हैं तो ज्यादा हाई अर्पियम पे हम लोग एक्शुली इसको नहीं चला पाते हैं लो आर्पियम पे ही चलाना पड़ता है क्योंकि हाई आर्पियम पे ट्रेक्टर चल जाते हैं वट आर्पियम ड्रॉप करते हैं आगे से जंप मारते हैं तो उनकी कंट्रोलिंग थोड़ी मुस्किल हो जाती और इसके अलावा मिट्टी खेत की देख लो पल्टाओ देख लो मिट्टी में एमभी प्लाव लगबाक जा रहा दस इंच से प्लस जा रहा कहीं कहीं एक फिट पे भी जा रहा तो डिपेंड कर रहा मतलब क्या है क्या परफॉर्मेंस है ट्रेक्टर की प्राइस वाइस ट्रेक्टर आपको 6,45,6,40 का मिल गया था किसान भाईयों ने बताया था एमभी प्लाव साठ पैंसट हजार का है तो मालो आपका ये कितने हो गया है साथ दस साथ बीस तक आपका हो जाता है ट्रेक्टर अच्छा है कमेंट करके बताना भाई कैसा लगा वीडियो नमस्का